हेलो गाइस, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल पे। तो आज हमारा जो कांगड़ा में तीसरा दिन है, भाई के घर पे स्टे कर रहे हैं हम। तो आज जो है हम रेडी वगैरह हो गए हैं। तो आज हमारा जो प्लान है वो भाई बताएंगे कहाँ पे हमने जाना है, कहाँ पे नहीं जाना है, क्योंकि घुमा तो यही रहे हैं, मेरे को भी यहाँ का कुछ भी पता नहीं है। तो भाई कहाँ पे जा रहे हैं आज?
आज हम जा रहे हैं नूरपुर।
नूरपुर, वहाँ पे क्या है?
nurpur Killa है एक पुराना और ब्रिजेश्वर मंदिर है।
ओके, तो गाइस आज हम जा रहे हैं नूरपुर। वहाँ पे जो नूरपुर का किला है वो देखेंगे, उसको एक्सपोज करेंगे और वहाँ पे शायद अंदर ही जो है वो ब्रिजेश्वर मंदिर है, तो उसको भी एक्सपोज करेंगे। तो करते हैं वीडियो स्टार्ट, लेट्स गो।
तो फ्रेंड्स अभी हम पहुंच गए हैं डमटाल में। तो यहाँ पे जो जगह है, यहाँ से जो आपका पठानकोट जो है पूरा दिखाई देता है। तो मैं आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स ये जो आप देख रहे हो ये हमारा पूरा पठानकोट है। जो भी आपको दिखाई दे रहा है ये पूरा पठानकोट का इलाका है, पंजाब में पड़ता है।
तो गाइस अभी हम जो है वो नूरपुर किले में पहुंच गए हैं, जो कि डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में पड़ता है। तो ये किला जो है वो बाहर से कुछ ऐसा दिखाई देता है, बाकी अंदर का नज़ारा कैसा दिखाई देता है वो मैं आपको जो है वो अंदर जाके बता दूंगा। तो ये अभी जो है वो आप बाहर का नज़ारा देख रहे हैं, काफ़ी बड़ा किला है यहाँ पे। तो, तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो है वो एक बोर्ड लगा हुआ है, तो इसको देखते हैं कि इस पे क्या लिखा है, इंस्ट्रक्शन पे गया है। तो यहाँ पे गाइस ये जो बोर्ड लगा हुआ है ये हमारा जो है वो वार्निंग बोर्ड है। इस पे लिखा है कि कोई स्मारक को नष्ट या क्षति पहुंचाने की कोशिश करेगा तो उसको तीन साल की जेल या फिर पाँच सौ रुपये जुर्माना या फिर दोनों हो सकती है, जितना ज़्यादा नुकसान होगा उस हिसाब से जो है वो सज़ा दी जाएगी। तो गाइस जो हमारा किले का अंदर का नज़ारा है वो कुछ इस प्रकार का है। तो किले के अंदर जो है वो स्कूल वगैरह भी दिखाई दिए, पता नहीं अब यूज़ होते हैं या नहीं होते हैं वो तो मेरे को नहीं पता, बट यहाँ पे स्कूल वगैरह है। तो ये जो है हमारा किला तो क्या ही बोल सकते हैं इसको, अब ये खंडहर ही बन गए हैं। तो ये जो थे वो पहले किले हुआ करते थे, अब जो है वो नष्ट हो गए हैं। तो गाइज़ यहाँ पे हमारे को जो था वो शिल्पकारी जो थी वो इतनी अच्छी शिल्पकारी की हुई है कि मैं आपको बता नहीं सकता, इतनी अच्छी तरह से की हुई है। इस पे जो था वो मनुष्य, देवी देवताएं, जानवर इत्यादि के जो थे वो बहुत अच्छी तरह से वो तो चित्रण किया हुआ था।
तो फ्रेंड्स, जो अब मैंने खुद मैंने सुना था कि जो यहाँ का नूरपुर का किला था वो अपनी शिल्पकारी के लिए बहुत फेमस है। तो उसमें कोई दो राय नहीं है कि नूरपुर का किला जो है वो शिल्पकारी के लिए बहुत फेमस है, क्योंकि यहाँ पे जो शिल्पकारी की हुई है पत्थरों के ऊपर वो इतनी ज़्यादा मनमोहक है कि मैं आपको बता नहीं सकता। इसको देखने के लिए और महसूस करने के लिए आपको खुद ब खुद यहाँ पे आना पड़ेगा और इस चीज़ को खुद देखना पड़ेगा। बहुत ही अच्छी जो है वो पत्थरों के ऊपर जो है वो कलाकारी की हुई है। तो आगे भी हमारे को कुछ मतलब शिल्पकारी जो है वो पत्थरों के ऊपर दिखाई दी। तो ये देखिए, आप खुद ही देख सकते हो कि कितनी अच्छी मतलब जो है वो कलाकारी की हुई है, पत्थरों के ऊपर की हुई है। तो ये मानना होगा कि यहाँ का जो किला है वो अपनी शिल्पकारी के लिए बहुत फेमस है। तो फ्रेंड्स, ये जो हमारी है वो बहुत पुरानी धरोहर है, बहुत पुरानी संस्कृति है हमारी। तो हमारा ये मतलब कर्तव्य बनता है कि हम इस चीज़ को संभाल के रखें, इसका रख रखाव करें, इसको नुकसान ना पहुंचाएं। तो मैं आप सबसे यही गुजारिश करता हूँ कि इस चीज़ को, किले को या किसी हमारी पुरानी संस्कृति को नुकसान पहुंचाने की कोशिश ना करें। बाकी जो किले का बाहर का नज़ारा है वो मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ। तो इसके साथ में जो है वो हमारी रावी नदी गुजरती है और साथ ही साथ यहाँ पे जो है वो नीचे फोर लेन का काम चला हुआ है, जो हमारा पठानकोट से लेके मनाली तक। तो जो अभी फोर लेन का काम है वो अभी कंस्ट्रक्शन पे है, जो इसका काम अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, तो अभी इसका काम चला हुआ है। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ किले के अंदर एक चीज़ और नोट की कि लड़कों के द्वारा और लड़कियों के द्वारा जो था वो अपने नाम जो थे वो दीवारों पे लिखे हुए थे, इतने बड़े बड़े अक्षरों में लिखे हुए थे कि वो मतलब क्या शो करना चाहते थे कि ये किला उनके द्वारा बनाया गया था। ये चीज़ बहुत गलत है। हमें जो है वो अपनी जो हमारी संस्कृति है या फिर हमारी धरोहर है वो बहुत पुरानी धरोहर है, तो इसको हमारे को ऐसे जो है वो बर्बाद नहीं करना चाहिए। तो इसलिए मैं सबसे यही बोलता हूँ कि इस चीज़ को अवॉइड करें, दीवारों पे नाम वगैरह मत लिखें, उसको गंदा ना करें, क्योंकि यहाँ पे टूरिस्ट वगैरह आएंगे या कोई भी आता है तो वो चीज़ को देखता है तो उसके मतलब दिमाग पे क्या चीज़ रहेगी कि यहाँ के जो लोग हैं वो किस प्रकार के हैं, दीवारों पे नाम लिख रहे हैं। भाई साहब, मैं खुद बिलासपुर से आया हूँ, तो मेरे को खुद को ये अच्छा नहीं लग रहा था कि दीवारों पे नाम लिखे हुए थे, इधर उधर थूका हुआ था, बोतलें फेंकी हुई थी। ये देख ही सकते हो आप कि कुएं में जो था वो खा पी के जो था वो गंद डाला हुआ था, बोतलें फेंकी हुई थी, लेस के पैकेट वगैरह फेंके हुए थे। तो ये चीज़ बिल्कुल गलत है, ये चीज़ हमारे को शोभा नहीं देती है, तो हमारे को ये चीज़ नहीं करनी चाहिए। इससे जो होता है हमारा पूरा वातावरण जो है वो भी दूषित होता है और देखने वाले को भी गंदा लगता है। तो इस चीज़ को प्लीज़ अवॉइड करें। बाकी अभी मैं आपको इसकी हिस्ट्री के बारे में बताता हूँ। तो वैसे तो हमारे देश में जो है वो ऐसे ऐतिहासिक किले बहुत सारे हैं जो अपनी वास्तुकला का बहुत अच्छा नायाब नमूना है। इनकी खूबसूरती जो है वो किसी को भी दीवाना बना सकती है। तो हम आज आपको एक ऐसे ही किले के बारे में बताने जा रहे हैं, जो कि हमारा डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा नूरपुर में पड़ता है। और इस किले का संबंध जो है वो भगवान श्री कृष्ण और उनकी भक्त जो थी वो मीराबाई, उनके साथ भी बताया जाता है। तो नूरपुर के किले का निर्माण जो है वो सोलहवीं शताब्दी में किया गया था। पठानकोट के शासक राजा वासुदेव के द्वारा करवाया गया था इसका किले का निर्माण। कुछ हिस्सा मुगलों के द्वारा भी बनवाया गया था इसका, और जो कुछ बाकी का हिस्सा है वो हमारे सिख राजाओं के द्वारा भी बनाया गया था। ये नूरपुर का किला जो है वो अपनी शिल्पकारी के लिए जाना जाता है। किले के साथ जो है वो रावी नदी गुजरती है। ये किला अब खंडहर में बदल चुका है। अब किला तो क्या ही बोल सकते हैं इसको, ये खंडहर में बदल चुका है। और इसका जो मतलब नष्ट होने का कारण कुछ अंग्रेज़ों के द्वारा जो था वो इसको समाप्त किया हुआ था, नष्ट किया हुआ था, और कुछ हिस्सा जो था वो भूकंप के कारण जो है वो नष्ट हो गया था। तो किले के अंदर ही जो है वो भगवान श्री कृष्ण और मीराबाई का मंदिर भी है, जिसे बृजेश्वर राज स्वामी मंदिर भी कहा जाता है। इसका निर्माण जो है वो सोलहवीं शताब्दी में हुआ था। यहाँ पे भगवान श्री कृष्ण और मीराबाई की पूजा एक साथ होती है। तो हमारे मतलब इंडिया का पहला एक ऐसा मंदिर है जहाँ पे भगवान श्री कृष्ण और मीराबाई की जो पूजा है वो एक साथ होती है। तो नूरपुर का किला जो था वो पहले धामड़ी हुआ करता था, जो बाद में नूरजहाँ के नाम से प्रभावित होकर जो था वो उसका नाम नूरपुर रखा गया था, क्योंकि यहाँ पे मुग़लों का शासन भी शासन भी था। तो नूरजहाँ जी, नूरजहाँ जो थी वो यहाँ पे आई थी, तो उसने जो था वो यहाँ का नाम, धामड़ी का नाम जो था वो नूरपुर रख दिया था। तो फ्रेंड्स, जो भी किले के अंदर मंदिर है भगवान श्री कृष्ण का ब्रिजवेश राजस्वामी मंदिर, तो उसके, उसको एक्सपोज जो है वो हम नेक्स्ट व्लॉग में करेंगे। उसकी वीडियो जो है वो जल्दी आ जाएगी। तो वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।